नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप कौन कौन सी छात्रवृत्ति के फॉर्म भर सकते हो हाल फिलहाल में और उसमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ने वाली है, कौन कौन सी ऐसी छात्रवृत्ति की स्कीम है जो अभी चल रही है और आप उसके फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, वो सब जानकारी आज की इस वीडियो में हम लेने वाले हैं। दोस्तों, कई बार मेरे को बहुत बार ऐसा पूछा गया है कि हम कौन सी छात्रवृत्ति का फॉर्म भरें। स्टूडेंट कई बार तो स्टूडेंट है जो कॉलेज से पूछ के आ जाते हैं कि हमको कौन सी छात्रवृत्ति का फॉर्म भरवाना है, और कई बार ऐसा होता है कि हमें स्टूडेंट हमको ही आके बोलता है कि हमारा छात्रवृत्ति का फॉर्म फिल करना है। हम पूछते हैं कौन सी छात्रवृत्ति का फॉर्म फिलअप करना है, तो वो बोलते हैं कि जो भी Scholarship चल रही है आप उसका फॉर्म फिलअप कर दीजिए। तो हम उसका पहले पूरा पता कर लेंगे कि उस वो कौन सी Scholarship के लिए एलिजिबल है, तो हम उसी Scholarship का उसका फॉर्म भर देंगे। वो पता करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी कैटेगरी का कौन सा फॉर्म भरा जाएगा और उसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। पूरा देखने के बाद में अगर आपके मन में कोई सा भी सवाल आता है तो आप मेरे को वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो देखिए दोस्तों, मुख्यतः अभी तीन छात्रवृत्ति स्कीम चल रही है। एक नंबर पे मजदूर कार्ड छात्रवृत्ति, nsp छात्रवृत्ति, nsp जो नेशनल Scholarship पोर्टल है उस पर जो छात्रवृत्ति के फॉर्म भरे जा रहे हैं वो, और उसके बाद में समाज कल्याण छात्रवृत्ति sje वाले फॉर्म। तो आप ये तीनों के तीनों फॉर्म फिलअप कर सकते हो। इन तीनों का मैं आपको बताऊंगा कि इसमें डॉक्यूमेंट की क्या क्या आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। तो दोस्तों, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं मजदूर कार्ड छात्रवृत्ति के बारे में। दोस्तों, जो मजदूर कार्ड छात्रवृत्ति में हमें जो हम इसकी फॉर्म फिलअप करने के लास्ट डेट है वो मैं बता देता हूँ। इसकी कोई भी लास्ट डेट नहीं होती है। वैसे इसकी इकतीस मार्च जो लास्ट डेट होती है, इकतीस मार्च को जो आप हमारा नया सेशन है जो स्टार्ट ख़त्म हो जाता है और एक अप्रैल से जो नया हमारा सेशन स्टार्ट होता है, तो उस कारण इसकी इकतीस मार्च जो लास्ट डेट रखी गई है, आप इकतीस मार्च से पहले पहले Scholarship के फॉर्म में जो अप्लाई कर सकते हो। और उसमें एक मेन खास ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें आप जो कोई बच्चा है छठी पास करके सातवीं क्लास में होगा तभी उसका फॉर्म भरा जाएगा। अगर कोई बच्चा पाँचवीं चौथी तीसरी में है तो उसका मजदूर कार्ड वाली Scholarship में फॉर्म नहीं भरा जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इसमें जो मुख्यतः डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं वो एक नंबर पे तो लगेगी सभी की पासपोर्ट साइज फोटो, एक जिनका मजदूर कार्ड है और जिनका नाम से आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो उनकी लगेगी एक एक पासपोर्ट साइज फोटो। उसके बाद में पहचान पत्र, हमारा वोटर कार्ड आ गया। उसके बाद में ration card, Aadhaar card, Aadhaar card दोनों का लगेगा, जिनका मजदूर कार्ड है उनका और जिनका जिन स्टूडेंट का हम फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उनका। उसके बाद में जन आधार कार्ड, मजदूर कार्ड, बैंक पासबुक। दोस्तों बैंक पासबुक उनकी लगेगी जिनका मजदूर कार्ड है उनकी बैंक पासबुक लगेगी। पिछले साल की मार्कशीट, अगर बच्चा अभी दसवीं क्लास में पढ़ाई कर रहा है तो उसकी नाइन्थ क्लास की मार्कशीट आ गई। इस प्रकार से जो इसकी है जो मार्कशीट आ जाएगी पिछले साल की। और उसके बाद में आता है एक नियोजक प्रमाण पत्र। दोस्तों आप ये नियोजक प्रमाण पत्र आपके हिसाब से ले सकते हो। अगर आपने किसी ठेकेदार के पास में काम किया तो आप ठेकेदार का आधार कार्ड और उसके साइन मोहर वगैरह वो सब कुछ ले सकते हो। अगर आपके नरेगा में दिन लगे हुए हैं, कोई ग्रामीण एरिया से निवास करता है और उसने मनरेगा में अपना नाम चला रखा है और उसका नरेगा में दिन लगे हुए हैं, नब्बे दिन से प्लस उसके दिन लगे हुए हैं, तो वो अपनी सेक्रेटरी का आधार कार्ड लेके और उसका मजदूर कार्ड छात्रवृत्ति का फॉर्म है जो ई मित्र पे जाके अप्लाई करवा सकता है। दोस्तों आपको इसका ये फॉर्म किस प्रकार से अप्लाई करना है, उसका ऑफलाइन फॉर्म किस प्रकार से आपको फिलअप करना है, ऑनलाइन फॉर्म आपको किस प्रकार से फिलअप करना है, वो सब जानकारी की मैंने एक वीडियो बना रखी है। वीडियो की लिंक मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो आप इसको जाके वहाँ से देख सकते हो। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं नेशनल Scholarship पोर्टल के बारे में, एनएसपी वाली Scholarship के बारे में। अब मैं आपको इसमें बता दूं कि अगर आपने पिछले साल भी एनएसपी का फॉर्म भरा था तो उसमें जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और आपने जो पासवर्ड लगाया था वो पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर आपको चाहिए, उसके साथ ही आप है जो नया फॉर्म अप्लाई कर पाओगे, उस फॉर्म को पुराने वाले को रिन्यू कर पाओगे। अगर आप इस इस सेशन में आपने अपना नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हो और नया फॉर्म अप्लाई करवा रहे हो तो आप इसमें है जो आप नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। वो आपको रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना है इसकी भी मैंने वीडियो बना रखी है, वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ से जाके देख सकते हो। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम इसके अंदर हमें डॉक्यूमेंट की क्या क्या जरूरत पड़ने वाली है। दोस्तों एक नंबर पे आय प्रमाण पत्र, बच्चे की पिछले साल की मार्कशीट आ गई, अल्पसंख्यक प्रमाण पत्र आ गया, मूल निवास आ गया, बैंक पासबुक आ गया, बैंक पासबुक यहाँ पे बच्चे का लगेगा। उसके बाद में आधार कार्ड आ गया, उसके बाद में पासपोर्ट साइज फोटो आ गई, फीस की मूल रसीद आ गई और जाति प्रमाण पत्र आ गया। दोस्तों ये सब डॉक्यूमेंट है जो nsp Scholarship पोर्टल में लगने वाले हैं। आप इसका फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हो इसकी मैं वीडियो आपको दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो आप इसको डायरेक्ट जाके वहाँ से भी देख सकते हो। तो इस प्रकार से आपके जो मजदूर कार्ड और एनएसपी में आपने जो फॉर्म फिलअप करने थे उनमें जो डॉक्यूमेंट लगने वाले थे वो मैंने आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं समाज कल्याण Scholarship के बारे में। दोस्तों समाज कल्याण Scholarship का फॉर्म भरने के लिए आपको जो मुख्य दस्तावेज चाहिए वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। आधार कार्ड, जन आधार कार्ड, बैंक पासबुक, आय प्रमाण पत्र, मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र, फीस की मूल रसीद, बच्चे की पिछले साल की मार्कशीट और उसके साथ साथ बच्चे को एक आईडी पासवर्ड भी चाहिए। जो आईडी पासवर्ड मैं आपको बता रहा हूँ, एसएसओ आईडी पासवर्ड। अगर बच्चे ने पिछले साल फॉर्म अप्लाई करवाया था तो उसकी एसएसओ आईडी बनी होगी और उस एसएसओ आईडी और उसका पासवर्ड हमको चाहिए। अगर आपके बच्चे के पहले एसएसओ आईडी नहीं बनी हुई है, बच्चा पहली बार फॉर्म फिलअप करवा रहा है, तो उसकी आप नई एसएसओ आईडी बना सकते हो। नई एसएसओ आईडी बनाने की मैंने पूरी प्रोसेस है जो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में बता दी है, उस वीडियो में आप जाके देख सकते हो। इसके साथ साथ आपको जो मुख्यतः ध्यान देने वाली बात है वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे बच्चे का, आप जिस भी बच्चे का फॉर्म अप्लाई करवा रहे, कर रहे हो उसका जन आधार कार्ड के अंदर पूरी की पूरी डिटेल सही होनी चाहिए। मेरा डिटेल का मतलब है उसकी जो भी नाम, पिता का नाम और उसमें माता का नाम, मोबाइल नंबर लगा हुआ है, बैंक अकाउंट लगा हुआ होना चाहिए, उस सब की सब डिटेल है जो एकदम एक्यूरेट होनी चाहिए। अगर कोई पहली क्लास का बच्चा है या फिर कोई भी दसवीं क्लास बारहवीं क्लास का बच्चा है तो उसकी पिछले साल की मार्कशीट के अकॉर्डिंग पूरी की पूरी डिटेल सही होनी चाहिए। अगर उसकी डिटेल सही नहीं है तो आप पहले बच्चे की डिटेल सही कीजिए। समाज कल्याण वाली Scholarship भरने के लिए आपको उसके जन आधार कार्ड में पूरी की पूरी डिटेल सही करनी पड़ेगी, उसके बाद में आप उसका जो फॉर्म, नया फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। तो अब हम बात कर लेते हैं समाज कल्याण Scholarship में जो स्टूडेंट प्रमोट हुए उनके फॉर्म किस प्रकार से आप फिलअप कर सकते हो। दोस्तों कुछ एक तो मैंने कॉलेज से भी बात की थी और कॉलेज से बात करने के बाद में कई ई मित्र भाइयों से भी बात की थी, तो वो बोल रहे हैं कि हम जैसे समाज कल्याण का Scholarship का फॉर्म है जो फिलअप कर रहे हैं, जो पिछले साल में स्टूडेंट प्रमोट हो चुके हैं उनके फॉर्म हम फिलअप कर रहे हैं, तो फॉर्म फिलअप करने के लिए ना ही तो कॉलेज वाले उनको रसीद दे रहे हैं फीस की, और ना ही उनकी कोई मार्कशीट वगैरह आई है। तो कॉलेज वाले भी मैंने बात की और उनसे भी, वही मित्र वालों से भी बात करने के बाद में मेरे को एक डिसीजन मिला कि हम हैं जो स्टूडेंट का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो उसके अंदर हमें प्रमोट वाला जो हमको सर्टिफिकेट मिला, जो उनको प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिला है प्रमोट का, तो वो सर्टिफिकेट लगवा के वो फॉर्म है जो एस से फिलअप करवा दें, जो समाज कल्याण का फॉर्म है वो भरवा दें। फार्म भरवाने के बाद में आपका जो फॉर्म है वो आपके स्कूल या फिर आपका जो भी कॉलेज है उसके अंदर जाएगा। तो उसमें जाने के बाद में वहाँ से वो है जो ऑब्जेक्शन लगाएंगे उसके अंदर कि आप आपकी फ़ीस की मूल रसीद है जो अपलोड कीजिए। जब वो कॉलेज वाले आपको फ़ीस की मूल रसीद देंगे तब आप उसमें है जो अपलोड कर सकते हो फ़ीस की मूल रसीद। इसके अलावा अभी तक ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है कि आप फार्म अप्लाई कर सकते हो, उसके अंदर आपको पिछले साल की मार्कशीट भी मिल जाए और मार्कशीट मिलने के साथ साथ आपको है जो इस सेशन की फ़ीस की रसीद भी मिल जाए, क्योंकि अभी तक आपने किसी ने भी स्कूल, आपके कॉलेज या फिर स्कूल में फ़ीस नहीं दी है और ना ही आपको फ़ीस की रसीद मिलेगी। तो कॉलेज वाले एक बार ऑब्जेक्शन लगाएंगे, ऑब्जेक्शन लगाने के बाद में आपका फॉर्म है जो सेंड टू बैक आ जाएगा। जब भी आपको रसीद मिलेगी या फिर आपकी मार्कशीट आ जाएगी या फिर आपका पक्का प्रोविजनल सर्टिफिकेट आ जाएगा तो आप उसका फॉर्म है जो अप्लाई कर सकते हो। उसमें आपका ऑब्जेक्शन क्लियर करके और आप वापस कॉलेज में सेंड टू बैक करोगे, कॉलेज में करोगे आप अप्लाई, तो आपका जो ऑब्जेक्शन क्लियर होने के बाद में आपकी Scholarship आ जाएगी। दोस्तों सेम इसी प्रकार की सिचुएशन ओबीसी वालों के लिए है। ओबीसी वालों के लिए पिछले साल में साठ परसेंट मांगे हैं, तो पिछले साल में साठ परसेंट है। अभी जो स्टूडेंट प्रमोट हुए हैं उनके ना तो कोई साठ परसेंट का चक्कर रहा और ना कोई चालीस परसेंट वालों का चक्कर रहा, क्योंकि सभी के सभी प्रमोट हुए हैं, सभी सभी एक साथ ये जो प्रमोट हुए हैं तो उनके प्रमोट हो चुके हैं। उनमें यही प्रॉब्लम आ रही है ज़्यादातर कि हम फॉर्म पिछले साल के किस प्रकार से अप्लाई करें, उनमें पिछले साल के परसेंट किस प्रकार से डालें। तो उसमें मैंने आपको इसीलिए ये बताया था कि आप एक बार आपके अकॉर्डिंग डाल दीजिए कि आपके कितने परसेंट बन सकते हैं और आपकी फ़ीस भी, फ़ीस है जो आप आपके अकॉर्डिंग डाल दीजिए एक बार कि आपको कितनी फ़ीस कॉलेज के अंदर देनी है और कितनी फ़ीस है जो आपको ऑफिस से चाहिए। तो इस प्रकार से आप इसमें आपकी फ़ीस की रसीद और आपकी डिटेल और आपकी पिछले साल की डिटेल है जो डाल दीजिए एक बार आपके हिसाब से। जैसे कॉलेज वाले ऑब्जेक्शन लगाएंगे आपके पास में फॉर्म सेंड टू बैक आ जाएगा और आप जब भी आपको मिल जाएगी आपकी फ़ीस की मूल रसीद और आपकी मार्कशीट की मूल कॉपी मिल जाएगी तो आप उसको अपलोड करेंगे। तो दोस्तों मैंने आपको तीनों Scholarship के बारे में बता दिया है, इनमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं और उसमें कौन कौन से स्टूडेंट है जो फॉर्म भरने भर सकते हो, उसकी मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दी है। अगर आपको फिर भी मेरे से कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो मैं आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेरे से कोई भी कोई सा भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, जो भी आपको पूछना चाहो वो पूछ सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें। दोस्तों मैं इसी तरह आपके लिए EMITRA CSC और एजुकेशन से रिलेटेड नई नई वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।